हेलो स्टुडेंट्स कैसे है आप सब तो आज हम फिर से एक नए वीडियो और नए टॉपिक्स के साथ मिल रहे हैं और हाँ अगर आप सबने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो जिल्दि से चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए और लाइक करना ना भूले क्योंकि सब्सक्राइब और लाइक से ही हमें पता चलता हैं कि आपको वीडियो पसंद आया की नहीं और हमें आगे वीडियो बनाने चाहिए या नहीं बनाने चाहिए तो स्टुडेंट्स सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूले और अगर आप हमारे आगे के वीडियोज देखना चाहते हैं तो डिस्किप्सिन में दी गई लिंक में जाकर सारे वीडियोज देख सकते हैं तो स्टुडंट्स ये हमारा युनिट टू का लास्ट वीडियो है और हाँ हमने आपके चैप्टर सेल आफ गुद्स का युनिट वन नहीं बनाया है लेकिन अगर आपको युनिट वन के किसी भी टॉपिक में परेशानी हो तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख दिज आपके लिए वो वीडियो उप्लोड की जाएगी तो केवियर टेंप्टर का सिंपल मिनिग होता है लेट्स बायर बीवेर इसका मतलब ये हुआ की बायर सावधान रहे इस टॉपिक में कहा गया है कि कोई भी चीज खरीदने बाद उसके लिए बायर लाइबल रहेगा तो बायर को सोच समझ कर चीज खरीदनी होगी लेकिन केवियर टेंप्ट के कुछ एक्सेप्सन भी है जीसमें सेलर लाइबल रहेगा लेकिन बायर लाइबल नहीं रहेगा तो आईए देखते हैं कि वो एकसेप्सन कौन कौन से है जब बाय अपना परपज बता दे कि किस परपज के लिए वो चीज खरीद रहा है तो सेलर की ये लाइबल टी है कि वो बायर को सही चेज दे और अगर वो चीज परपज यानी कीजे सुदेश के लिए वो चेज खरीदी गयी थी वो परपज फूर्फिल नहो तो उसके ये बायर नहीं सेलर लाइबल है. 1. Fitness as to quality or use. 2. Goods sold by description. 3. Goods of merchantable quality. 4. Sale by sample. 5. Goods by sample as well as description. ये 5 वो topics है जो हम आगे के 5 वीडियोस में animation example के साथ देख चुके है. 6. Trade usage. इसे समझने के लिए हम एक example लेते हैं कि मान लीजिए कि आप एक ready-made garments का business कर रहे हैं. Garments यानी की कपटे का business. अब ये implied condition है कि वो सारे ready-made garments जो आप बायर को sale करोगे वो garments बायर के लिए अच्छी तरह से fit हो जाए. और अगर वो अच्छी तरह से fit न हो तो उसके लिए seller liable है. 7. Seller actively conceals defect or is guilty of fraud. जब seller जान मुझकर कोई fruit करे तब इसके लिए seller liable रहेगा और उसे बायर का जो भी नुकसान हुआ हो वो भी पे करना पड़ेगा. कर दो झार हो वो वो पे करे दो करें सक्तिकी तरह बहुआ हैं되ागा. झाल झाल